नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studyiq में। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं barbados के बारे में और united kingdom के बारे में। आप यहाँ पे खबर देख सकते हो, Barbados has decided to remove Queen Elizabeth, जो queen है united kingdom की, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की चलती है uk में, वही कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी barbados में। और अभी रिसेंटली barbados ने डिसाइड किया है कि queen elizabeth अब उनकी head of the state नहीं रहेंगी। तो आज हम लोग इसी पे चर्चा करने वाले हैं। काफी दिलचस्प सी आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी यहाँ पे colonialism के बारे में, इंपीरियलिज्म के बारे में, और आज भी कैसे वो colonialism के रेमिनेंट्स बचे हुए हैं। queen elizabeth आज भी 15 से ज्यादा देशों की head of the state है, जिसमें एक barbados था और अभी वो barbados की head of the state नहीं रहेगी। चलिए ये सारी जानकारी लेते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। इसको जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए studyiq पर। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। सबसे पहले बात करते हैं हिस्ट्री के बारे में, कॉलोनियल हिस्ट्री के बारे में। जैसे कि हम लोग जानते हैं कॉलोनाइजर्स मेनली रहे हैं ब्रिटिश, फ्रेंच और दूसरे यूरोपियन कंट्रीज, और ब्रिटेन सबसे बड़ा कॉलोनाइजर था। ये कहा जाता था कि british empire में सन नेवर सेट्स, यानी कि सूरज कभी नहीं डूबता है। अब क्वाइट ऑब्वियस है क्यों, क्योंकि एक कोने से दूसरे कोने तक, विश्व, विश्व के एक कोने से दूसरे कोने तक आपको कहीं ना कहीं उनकी टेरिटरी मिलती थी। तो they used to say the sun never sets in the British Empire. और उनकी टेरिटरीज भी काफ़ी ज़्यादा थी। अगर आप बात करें ऑस्ट्रेलिया में थी, यहाँ पे in the South East Asian region you will find India, Pakistan was there itself. Africa में भी बहुत सारे देश यहाँ पे कॉलोनाइज किए गए थे by British, by French, many people, but हम लोग ब्रिटिश की बात कर रहे हैं। और यहाँ पे कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स की 13 कॉलोनीज ये भी कॉलोनाइज की गई थी बाय ब्रिटिश। ये british empire है 1750 का, मिड एटीन सेंचुरी की हम लोग बात कर रहे हैं। और barbados है यहाँ पे एक छोटा सा आइलैंड है इन द कैरिबियन। आज हम लोग barbados की बात करने वाले हैं, राइट। तो क्या हुआ है, क्या डिसाइड किया है barbados ने? सबसे पहली चीज हम लोग थोड़ा हिस्ट्री के बारे में जानते हैं barbados की। देखिए, हम लोगों को इंडिपेंडेंस कब मिली आपको पता है, 1947 में मिली। उससे 2 साल पहले 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड हुआ। अब इसी के दौरान यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई, एक अटलांटिक चार्टर आया जिसके तहत कहा गया कि सबको राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन मिलेगा। तो इसके बाद हम लोग कह सकते हैं कि एक डीकोलोनाइजेशन की मुहिम जरूर छिड़ चुकी थी पूरे विश्व में। हम लोगों ने जल्दी इंडिपेंडेंस पाई, लेकिन 1950s, 1960s में भी बहुत से देश धीरे-धीरे इंडिपेंडेंट हुए और उसमें एक था barbados जो इंडिपेंडेंट हुआ 1966 में। ब्रिटिश ने barbados को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया 30 नवंबर 1966 को। और बहुत सारे जैसे पोस्ट कॉलोनियल देश हैं, इंडिया भी उसमें एक आता है, तो पोस्ट कॉलोनियल नेशंस अपनी इंडिपेंडेंस के बाद उन्होंने एक रिश्ता जरूर रखा हुआ है with the British, that is UK, through Commonwealth. हम भी कॉमनवेल्थ नेशंस के भाग हैं, राइट। देखिए, कॉमनवेल्थ नेशन का भाग होना अलग है और queen जो है, ब्रिटिश की जो queen है, वो उस देश की हेड होना एक अलग बात है। इनफैक्ट देखिए queen elizabeth अभी barbados की हेड तो थी थी, इसके अलावा 15 और कॉमनवेल्थ नेशंस है जिसकी हेड है queen elizabeth, और उसमें आते हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा और भी बहुत सारे देश। इनफैक्ट देखिए ऑस्ट्रेलिया में ये हाल ही में पता चला that it continues still, she is the constitutional head, although वहां के prime minister Scott Morrison, but the head of Australian state is still Queen Elizabeth, right. अब इन सब चीज़ों से एक सवाल ज़रूर उठता है, सर इंडिया की क्या पोजीशन है? इंडिया 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ, लेकिन आज भी हम लोग कॉमनवेल्थ के भाग हैं। देखिए इंडिपेंडेंस हमें मिला 1947 में, पार्टीशन हुआ हमारे देश का, दो डोमिनियंस बने, एक इंडिया एक पाकिस्तान, और दोनों इंडिया और पाकिस्तान इंडिपेंडेंस के बाद भी कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के पार्ट एंड पार्सल है। इसीलिए हम लोग कॉमनवेल्थ नेशंस, कॉमनवेल्थ गेम्स जो हैं उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। आपको याद होगा ऑलमोस्ट एक दशक पहले इंडिया में भी कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे। In fact we perform extraordinarily well in the Commonwealth Games, isn't it? अब सवाल ये उठता है कि सर हम लोग कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के भाग है, क्या इसका मतलब है कि हमारी भी जो हेड है वो queen है? इसका आंसर है clearly no, because we know हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट है, President Ramnath Kovind is the constitutional head of India, isn't it? तो queen is not our head. अब ये क्यों? देखिए ऑल्दो हम लोगों ने 1947 में इंडिपेंडेंस पाई, लेकिन 1947 से लेकर 1950 तक हम लोग कह सकते हैं कि फॉर्मली इंडिया की हेड कौन थी? स्टिल द queen, और the British monarchy was the head of Indian state also till 1950। क्यों? क्योंकि 1950 में हम लोगों ने अपना संविधान लाया। 26 नवंबर 1949 को हम लोगों ने अपना संविधान अडॉप्ट किया और जनवरी 26 1950 को हम लोगों ने एनफोर्स किया अपना कॉन्स्टिट्यूशन, और तब से हम लोग एक रिपब्लिक बन गए और हमारा हेड ऑफ द स्टेट कौन है? The president of India, not the queen. Although हम लोग कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के भाग अभी भी है, but it does not in any way hamper our sovereignty, यानी कि हम लोगों ने अपना नाता जो है ब्रिटिश के साथ तोड़ दिया है। दो इंडिपेंडेंट स्टेट्स है, India and the united kingdom. अब पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान में the queen remain as the head of Pakistan till 1956, क्योंकि उनका खुद का संविधान 1956 में आया। तो इस सवाल का जवाब क्या है कि queen is not the head of India, the president of India is the constitutional head. लेकिन बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पे अभी भी queen is the head, और उसमें है barbados. और जो हमारे साथ 1950 में हुआ, जब हम लोगों ने खुद को रिपब्लिक घोषित किया, barbados खुद को रिपब्लिक अभी घोषित कर रहा है इन 2021। इनफैक्ट पिछले साल सितंबर 2020 में सैंड्रा मेसन जो गवर्नर जनरल है barbados की, उन्होंने अनाउंस किया that we no longer want to continue this colonial connect with United Kingdom. उन्होंने कहा कि we do not want queen as the head of Barbados. तो ये पिछले साल उन्होंने अनाउंस किया और इस साल सितंबर 2021 में एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल भी आया in Barbados, constitutional amendment bill number 2। इसको सितंबर में इंट्रोड्यूस किया गया, 6 अक्टूबर को ये पास भी हो गया है।
अब इससे क्या होने वाला है, 30 नवंबर जो उनकी खुद की इंडिपेंडेंस डे है, फिफ्टी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे होगी उनकी 2021 में, 30 नवंबर 2021 से barbados एक रिपब्लिक बनेगा। वहां पे एक ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट बनेगा। ब्रिटिश मोनार्क जो है वो अभी हेड नहीं रहेंगी। An office of president would be created here in Barbados. और दोनों पार्टियों की सहमति से, यानी कि unanimously the ruling party and the opposition, they have decided that the governor general of Barbados Sandra Mason, she is going to become the new president और द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ Barbados. अब सवाल ये उठता है कि सर क्या केवल barbados ने ये किया है, क्या कोई और दे-, और भी देश है जिन्होंने ये किया हुआ है? जैसे कि मैंने आपको बताया कि डीकोलोनाइजेशन की एक मुहिम छिड़ चुकी थी। इनफैक्ट नाइनटीन सिक्सटीज़ जो डेकेड है, नाइन, 1960 से लेकर 1970 तक, उस दशक को कहते हैं दी डेकेड ऑफ डीकोलोनाइजेशन। और उस समय बहुत सारे आइलैंड्स, बहुत सारे देश इंडिपेंडेंट हुए। तो not really this not a new phenomena, but बहुत सालों बाद कुछ इस तरह की डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि आखिरी जो देश था जिसने ऐसा किया था कि उसका head of the state British monarch था या फिर queen थी, तो उसको हटाया था मॉरिशस ने 1992 में। और अगर हम लोग कैरिबियन की बात करें, कैरिबियन रीजन में बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स आते हैं। इनफैक्ट हम लोग क्रिकेट देखते हैं, वेस्ट इंडीज जो टीम है, West Indies is not a country, आपको ध्यान देना है, वेस्ट इंडीज का मतलब एक देश नहीं है। वेस्ट इंडीज एक आर्किपेलागो है, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, जहाँ पे आपको barbados मिलेगा, ट्रिनिडैड टोबैगो। अगर आप कैरिबियन प्रीमियर लीग फॉलो करते हैं तो you you must be knowing about these islands. तो barbados से पहले भी बहुत से लोगों ने ड्रॉप किया है queen as the head of the state. Guyana ने पहले किया था, फिर आपको ट्रिनिडैड टोबैगो, डोमिनिका ने किया हुआ है। और इनफैक्ट अभी खबरें ये आ रही है कि जमैका में भी एक रेफरेंडम होने वाले हैं, जहां पे वो लोगों से पूछने वाले हैं should queen be the head of Jamaica, और मोस्ट प्रोबेबली इसका भी आंसर नो ही आएगा। तो आगे चल के हम लोग फ्यूचर में ये बात कर सकते हैं कि Jamaica might also remove queen as the head of the state. अब आपके दिमाग में सवाल ये जरूर आ रहा होगा, सर इन लोगों ने तो इंडिपेंडेंस नाइनटीन सिक्सटीज़ में लिया, नाइनटीन सेवेंटीज़ में इनको इंडिपेंडेंस मिल गई थी, लेकिन आज ये लोग ये क्यों कर रहे हैं? Why the step today? In fact the last country was Mauritius which did it in 1992। और इसका उत्तर है ब्लैक लाइव्स मैटर मूवमेंट। हम जानते हैं कि पिछले साल मई 2020 में जॉर्ज फ्लॉयड की डेथ हुई थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। तब से लेकर black lives matter movement has gained a lot of traction. Take the knee movement जिसके ऊपर हम लोग चर्चा कर चुके हैं, वो काफ़ी ज़्यादा हद तक एक, एक पॉपुलर, पॉपुलैरिटी गेन कर चुका है। अब उसी के चलते एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं that black lives matter is the main reason behind this quick decision of Barbados and probably in Jamaica also, where the Prime Minister of Jamaica has announced कि एक रेफरेंडम वो कंडक्ट करेंगे और वहां पे भी पूछा जाएगा कि queen should be head और नॉट।
इनफैक्ट यहाँ पे स्टॉप नहीं होगा, क्योंकि अगर हम लोग बात करें कॉमनवेल्थ की, देखिए कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस एक अलग चीज़ है, कॉमनवेल्थ रेल्म एक टर्म यूज़ किया जाता है। कॉमनवेल्थ रेल्म मतलब जहाँ जहाँ पे भी ब्रिटिश का दबदबा था, ब्रिटिश, अ, ने कॉलोनीज बनाई थी, उसके बाद आज वहाँ पे ब्रिटिश हेड है या नहीं। देखिए जो रेड टेरिटरीज आपको दिखेंगी ये वो देश है जिन्होंने इंडिपेंडेंस गेन की है और जिनका खुद का रिपब्लिक सेटअप हुआ या फिर उनका head of the state queen नहीं है। लेकिन अभी भी ये जो ब्लू में आपको देश दिखेंगे, छोटे-मोटे जो देश दिखे हैं, यहाँ पे भी कैरिबियन में बहुत सारे आइलैंड्स हैं, उनकी head of the state is still Queen Elizabeth. तो आज कॉमनवेल्थ रेल्म में कौन से कौन से देश आते हैं? ऑब्वियसली united kingdom तो आएगा, लेकिन बहुत सारे दूसरे कैरिबियन आइलैंड्स आपको यहाँ पे मिलेंगे, जैसे कि Antigua, Barbuda, Bahamas, you can find Belize, Grenada, Jamaica, Barbados मैंने यहाँ पे कट कर दिया क्योंकि नवंबर 30 से it is going to become a republic. इसके अलावा आपको सेंट किट्स एंड नेविस मिलेगा, सेंट लूसिया मिलेगा, सेंट विंसेंट्स एंड ग्रेनाडीन्स मिलेंगे और छोटे छोटे आइलैंड्स जैसे कि सोलोमन आइलैंड्स, तुवालू, ये आपको, अ, मिलेंगे in the Pacific side. But आगे चल के हम लोग एक अंदेशा जरूर लगा सकते हैं कि इन कंट्रीज में भी, specially in the Caribbean islands, owing to this Black Lives Matter movement, हम लोग ये एक अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पे भी शायद Queen Elizabeth may not be the head going into future. अब जब भी वो डेवलपमेंट आएगी तो हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल आपको ध्यान रखना है barbados में head of the state is not the queen, it is now the president of Barbados. That is it right now in this part of discussion. और अगर आपको डिस्कशन पसंद आए, you can follow me on the ID at the rate Rahul Sai triple two. और अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं then do visit studyiq dot com और डाउनलोड करें हमारा app from Google Play Store to know more about us. Thank you for watching. जय हिंद।